तुमने कभी ना कभी तो वनीला फ्लेवर की आईस्क्रीम खाई होगी और ये फ्लेवर कई लोगों का फेवरिट भी होता है पर आज इस फ्लेवर के पीछे की सचाई सुनकर तुमारा वनीला आईस्क्रीम खाने का कभी मन ही नहीं करेगा वनीला फ्लेवर बनानी के लिए एक केमिकल यूज करा जाता है जिसे कैस्टोरियम कहते हैं जो की और कहीं से नहीं बलकि बीवर जानवर की पोटी से बनता है इसके एकस्क्रीटा में कैस्टोरियम भारी मातरा में होता है और 2007 में International Journal of Toxicology ने बताया है कि कमपनीज पिछले 80 सालों से इसका इस्तमाल परफिम्स और खाने में करती है यानि कि कुल मिला के बात ये है कि तुम वनीला ऐस्क्रीम में चुपी बीवर की पोटी खा रही हो अब अगर इसे सुनकर तुमारा भी उल्टी करने का मन हुआ हो तो कमेंट करना मत भूलना